अब सभी का स्वावेते हमारे यूटूब चानल में इस रिशालाइन इस रुबाली, we are going to show you समोसा रेसिपी, चलो देखते हैं फिर समोसा बनाने की रेसिपी हमने समोसा बनाने के लिए दो कप मेटा दिया है उसमे हम अजवाइन डालेंगे खुड़ो सा नमक डालेंगे और दो चमच तेल डालेंगे इन सब चीजों को हम अच्छे से मिक्स करने के बाद इसका आटा गून लेंगे इसमें थोड़ा पानी अड़ करके इसका आटा गून लेंगे ध्यान रखें पानी जादा नहीं होना चाहिए नहीं तो हमारे समोसे क्रिस्पी नहीं बनेंगे और रोटी भी अच्छे से नहीं बेली जाएंगे इसके दो ये टाइट होना चाहिए अब ये हमारा अच्छे से दो बनके रेडी हो गया है अब हम इसे 15 मिनिट के लिए साइड में रख देंगे अब हम मसाला बनाएंगे उसके लिए हमने लिए हैं उपले हुए आलू, चाट मसाला, उपले हुए मट्टर, शोब, जिंजर पेस्ट, नमक, लाल मिर्ची पाउडर, कटी हुए हरी मिर्च, अब हम पोटैटो मैश कर लेंगे ध्यान रखें पोटैटो ज़्यादा मैश नहीं होने चाहिए देखो हमारे पोटैटो मैश हो गये हैं अब हम कड़ई में दो गड़े चम्मच तेल लेंगे तेल अच्छे से गरम होने के बाद हम उसमें जीरा एड़ करेंगे अब उसमें हम कटी हुई हरी मुर्ची एड़ करेंगे हरी मिर्च को अच्छे से गोल्डन फ्राइ कर लेंगे अब उसमें हम अद्रफ का पेस्ट एड़ करेंगे इसे अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसमें सोक एड़ करेंगे सोक की वज़र से समोसे में अच्छा टेस्ट आता है देखो हैं हमारे मिर्ची सोप यह अच्छे गोल्डन ब्राउन होके पक गए हैं अब हम इसमें बॉइड मटर डालेंगे और इससे भी फ्राइ कर लेंगे हमारी यह सारी चीजे फ्राइ होने के बाद हम इसमें पोटेटो डालेंगे अब हम इसमें चाट मसाला एड़ करेंगे जिससे हमारे समसी को अच्छा टेस्ट आएगा अब हम इसमें लाल मिर्ची पाउडर एड़ करेंगे और नमक जो है वो अपने स्वाद अनुसार डालना है अब हम इसमें हल्दी पाउडर एड़ करेंगे इसे हम अच्छे से डीप फ्राइ करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ कर लेंगे अब हमारा मसाला फ्राइ होके रेड़ी है देख सकते हमारा मसाला रेड़ी हो गया है अब हम समोसा बनाएंगे आटा फिर से एक बार अच्छे से मसल लेंगे फिर आटे की गोल गोल लोई बनाकर एक ठीक रोटी बेल लेंगे ध्यान रखे रोटी ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए अगर रोटी ज़्यादा पतली हुई तो समोसा क्रिस्पी नहीं होगा अब हम रोटी को बीच में से काट लेंगे और उसकी पॉकेट ज़्यादा कोन बना लेंगे हमारी पहले रोटी ये पतली हो गए थी हम दूसरी रोटी बेल के बताएंगे जो ठीक है इस रोटी का अच्छे से कोन बना कर उसमें हम मसाला अड़ करेंगे ध्यान रखे फ्रेंड्स कोनों को अच्छी तरह दबाएं ने तो कोने तेल में खुल सकते हैं अब हम इसमें मसाला अड़ करेंगे मसाला अड़ करने के बाद हम कोन के कोनों को बन कर लेंगे अब यह हमारा समोसा बन के तैयार हैं इसी तरह हम सारे समोसे बना लेंगे यह हमारे सारे समोसे बन कर तैयार हैं अब हम इसे फ्राइ कर लेंगे फ्राइ करने के लिए हमने कड़ई में तेल लिया है तेल अच्छे से गरम होने के बाद हम उसमें समोसे डालेंगे और इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी होने तक तलेंगे फ्रेंड्स समोसे को हाई फ्लेम पे फ्राइ करना है जिससे हमारे समोसे का कलर अच्छे से ब्राउन हो जाएगा देखो अब हमारे समोसे फ्राइ होकर रेडी है आप देख सकते हमारे समोसे का कलर किता अच्छा आया है अब हम इसको तेल में से निकाल कर अच्छा से तेल निकाल देंगे हमारे समोसे बनकर रेडी है कैसे लगे फ्लीज कमेंट बॉक्स में बताईए अब हमारे से लेगे, लूप घर लेए, तेल रेखा खा अब हमारे लेगे वह बाएभ हमारे से अब रह्मारा में यहा ON जेखते ह потреб लेगे से थाया, שणतुन पर दिसंते है वी पर दूब हमारे ये वा खाली